बदायूं की बाबा कॉलोनी में दो मासूम बच्चों की साजिद ने हत्या कर दी। जावेद फिलहाल फरार है, पुलिस को उसकी तलाश है और चार पुलिस की टीमें उसको तलाश रही हैं। और इस वक्त हम पहुंचे हैं सखानू, जो उस घटनास्थल से करीब 12 किलोमीटर दूर है और ये आ, साजिद जावेद का घर है। फिलहाल घर पर कोई मौजूद नहीं है। उनकी आ, जो माता हैं उनको भी, उनके पिता को और उनके चाचा को ऐसा बताया जा रहा है कि पुलिस ने यहाँ से उठाया हुआ है, क्योंकि जब ये खबर यहाँ तक पहुंची तो पुलिस तलाश में यहाँ पर गई थी जावेद की। जावेद नहीं मिला तो परिजनों से पूछताछ करने के लिए उनको अपने साथ यूपी पुलिस यहाँ से उनको लेके गई है। लेकिन जब हम गांव वालों से बात करते हैं और जब हम साजिद या जावेद के बारे में बात करते हैं, चाहे फिर वो बाबा कॉलोनी हो या सखानू जो जावेद और साजिद का गांव गांव है, सभी लोग एक ही सुर में बोलते हैं और कहते हैं कि जावेद और साजिद तो ऐसे लगते ही नहीं थे कि दो मासूम बच्चों की हत्या कर सकते हैं, खासतौर से साजिद, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि साजिद ने दोनों बच्चों को मारा और जावेद घर के बाहर खड़ा था। आप इसी गांव को रहने वाले हैं?
जी जी, मैं इसी गांव का रहने वाला हूँ।
हाँ, जावेद और साजिद से आप मिले होंगे, कभी कभी ऐसा लगा कि इस इतने बड़े एक, एक साजिश को रच सकते हैं, दो मासूम बच्चों की हत्या कर सकते हैं?
देखो, सबसे पहले मैं जो है उनसे कभी मेरी मुलाकात हुई नहीं है। बहरहाल जो है इस गांव में रह रहा हूं तो उनसे सुना है मैंने कि कभी जो है किसी से उन्होंने लड़ाई झगड़ा किया नहीं, मोहब्बत के साथ रहते थे। जी।
लेकिन ये कैसी मोहब्बत है कि दो मासूम बच्चों की हत्या कर दी?
जी बिल्कुल, अब ऐसा जो है सबको अफसोस है कि इतनी बड़ी जो है घटना को किस तरीके से उन्होंने अंजाम दिया, इतनी मोहब्बत के साथ रहने के बावजूद। तो ये जो है सबको ये चीज़ जो है झंझोड़ रही है पकड़ के, तो ये बहुत बड़ी शर्मनाक घटना है।
इससे पूरे गांव की बदनामी भी हुई।
बिल्कुल, पूरी गांव की बदनामी है हमारे, और ये बहुत ही एक शर्मसार घटना है जो मासूम बच्चों को साथ हुआ है। हालांकि वो भी बच्चे हमारे हैं, तो उनके साथ जो हुआ है वो दर्द हम भी महसूस कर रहे हैं इसको।
बिल्कुल, देखिए सखानू गांव है जावेद और साजिद का, यहाँ पर भी लोग कह रहे हैं कि बच्चों के साथ गलत हुआ है और साथ ही साथ और भी यहाँ पर लोग हैं, उनसे बात कर लेंगे। जावेद और साजिद, मतलब लगता था कभी कि ऐसे किसी घटना को अंजाम दे सकते हैं?
इनका कोई पता नहीं भाई, इन्हें कभी मैंने इस तरीके से देखा ही नहीं। यहाँ तो सखानू के अंदर उनकी किसी से झगड़ा भी नहीं हुआ है।
अच्छा,
मारना तो किसी के लिए दूर की बात है।
अच्छा,
अब पता नहीं क्या वजह है।
हाँ। परिवार में कभी कोई ऐसी चीज रही हो जिससे कोई कहीं पुलिस आई हो कुछ?
नहीं नहीं, ऐसा तो ये पूरी गली है इनकी, पर ऐसी पूरा पूरी गली में अभी तक ऐसा कोई भी काम नहीं हुआ है। और ये लोग वैसे तो ऐसा कर नहीं सकते, अब जो करा है इन्होंने गलत है।
जो किया है वो गलत है। गांव वाले कह रहे हैं कि ऐसा कभी परिवार ने कुछ किया नहीं कि पुलिस भी यहाँ पर आए, लेकिन जो हुआ है, दो बच्चों की जान गई है, उसमें कहीं ना कहीं जावेद और साजिद का गांव भी उसी पीड़ित परिवार के साथ खड़ा होता हुआ दिखाई देता है। कैमरा पर्सन ईश्वर के साथ मैं मानव यादव, News18 इंडिया, बदायूं।